जाईन दोस्तों स्वागत आपके अपने यूटूब चनल स्नैक लवर जड़े जापे और आज हम आपको दिखा रहा है ये गोल्डन चेरी लवबड और लवबड में और कई सारे म्यूटिशन आते हैं जैसे के फिशर लवबड है ग्रीन फिशर वायोलेट मास्क ब्लू मास् अल्बिनो यूटिनो ऐसे कई सारे इस में अलग-अलग कलर में अलग-अलग पेटन में लवबड आते हैं दोस्तों और ये एक्जोटिक बड़ है इसे आप अपने घर पे आराम से रख सकते हैं और कई सारे पेट-चोप पे आपको मिल जाएगे बहुत आर्सنी से आप जहां भी ओडर करेगे हैं मिल जाते हैं लेकिन इसको घर लेयाने में कोई दिक्कत नहीं होती दिक्कत उसको संभालने में होती है जब भी आप कोई भी बर्ड कोई भी एनिमल हो कुछ भी हो तो दोस्तो उसकी केर करना बहुत ही जरूरी होता है तो दोस्तो जो ये लवबड है वो आफरिका में पाया जाते है और इसे आफरिकन पेरोड भी कहा जाता है और उसके साथ है ये बजजिस बजरीगर जो औस्टेलियन है जो कि इसको हम साथ में तो कभी रखते ही नहीं है ये तो सिर्फ वीडियो बनाने के लिए ऐसे ही थी और दोनों के दोनों ही पेरोड फेमिली से बिलोन करते है पर अगर आपको घर ले जाके इसकी बीडिंग करव तो मेरी मुद्दे की बाद तो यही है कि आप किसी भी अनिमल को लाए उसकी केर करें और गलती से भी आपके पिंजरे से ये उड़ना नहीं चाहिए एक बार जो कर ये निकल गया यहाँ पे पिंजरे में से तो हमारे जो शिकारी पक्षी होते है वो इसे मार देते है और इ कई सारे कठोल भी वे से खा लेते है भीगवे हुए तो क्या ये बाहर अगर जाए कि यहाँ पे तो हमारे पक्षियों के बीच में ये शरवाइब नहीं कर सकते है और हमारे जो शिकारी पक्षी होते है वो उसे मार देते है तो जब तक ये आपके घर में रहेंगे आपके पिंजरे में रहेगे तब तक वो शेफ रहेगे, नहीं तो ये बाहर कहीं निकलेगे तो अवश्छे अपने शिकरी पक्षी उसे मार देते हैं, तो दोस्तों जब भी ऐसे निमल लाए, तो अपने गढ़ पे इसे संभाल के रखें, और पुरी तरह से उसकी केर करें दोस्तों तो जब भी ऐसे बर्ड आप गर में लाए तो इसके लिए केज खाने पीने की पूरी वेवस्ता जो जो इसे पसंद चीजे होती है वो आपको उसे लाकर देने होती है और वो आप खिलाएंगे तो उसमें कोई दिक्कत नहीं होती है और ओके तो दोस्तों हमें बताएगा कि आपको ये लोबड की वीडियो कैसी लगी और दोस्तों मरी वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेर, सब्सक्राइब जरूर किजेगा दोस्तों जैई, जै भरत, बाई